Hello students, we are reading chapter 16, Light. So let's start from page number 206. तो हमने कल आइस के बारे में पढ़ा और आइस के कुछ पार्ट्स के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो उससे रिलेटेड यहाँ पर कुछ एक्टिविटी दी हुई है, तो वो मैं आपको बताती हूँ कि अपने फ्रेंड की आइस में आप देखिए तो उस, उसकी आइस में प्यूपिल के साइज को आप ऑब्जर्व करें। एक टॉर्च से उसकी आइस पर लाइट डालें, ठीक है, प्रकाश डालिए। अब प्यूपिल को ऑब्जर्व करें, टॉर्च को बंद करें, फिर उसकी प्यूपिल, प्यूपिल का एक बार फिर से ऑब्जर्व करें। तो क्या आप प्यूपिल के साइज में कोई चेंज देख पाते हैं? किस सिचुएशन में प्यूपिल बड़ी थी, क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों हुआ? किस केस में आपको आइस में ज्यादा लाइट भेजने की आवश्यकता है, कम लाइट में या ज्यादा लाइट में, ठीक है। तो प्यूपिल के पीछे एक लेंस है, ओके, जो सेंटर पर थिक होता है, मोटा होता है। किस प्रकार का लेंस सेंटर पर थिक होता है? याद करें क्लास सेवंथ में लेंसेज के बारे में क्या पढ़ा है। लेंस लाइट को आंख के, है ना, आईज के पीछे एक लेयर पर फोकस करता है, ठीक है। इस लेयर को रेटिना कहते हैं, ओके। ये जो पिक्चर दिखी दी हुई है यहाँ पर आप देखें, रेटिना बहुत सारी नर्व सेल का बना होता है। ये लेंस आप देखें प्यूपिल के पीछे होता है ये, ठीक है, नर्व सॉरी लेंस है ना। तो और रेटिना ये दिया हुआ है, सी ये रेटिना है। तो रेटिना बहुत सारे नर्व सेल का बना होता है। नर्व सेल्स द्वारा एक्सपीरियंस की गई सेंसेशंस मीन संवेदनाओं को ऑप्टिक नर्व द्वारा माइंड तक पहुंचा दिया जाता है, ठीक है। ऑप्टिक नर्व मीन्स होता है दृक तंत्रिकाओं, है ना, उसके द्वारा माइंड तक पहुंचा दिया जाता है। फिर नर्व सेल्स जो होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, ओके।
सॉरी सेल्स जो होते हैं यहाँ पर टू टाइप्स के होते हैं। फ़र्स्ट है आपका cone which are sensitive to bright light है ना? पहला जो आपका होता है, वो होता है कोन जो तीव्र प्रकाश के लिए क्या होते हैं? सेंसिटिव होते हैं, ठीक है? ब्राइट लाइट के लिए वो सेंसिटिव होते हैं। और दूसरा है आपका रॉड्स जो कि डिम लाइट के लिए सेंसिटिव होते हैं, ठीक है? तो कॉन्स कलर्स की सूचनाएँ भी भेजते हैं, ठीक है? Cone sense colour. The junction of the optic nerve and the retina, there are no sensory cells, ठीक है? तो ऑप्टिक नर्व और रेटिना की संधि पर कोई भी नर्व सेल नहीं होता है या सेंसरी सेल नहीं होता है, ठीक है? सॉरी, नर्व सेल नहीं, सेंसरी सेल, है ना, कि जिससे पता चले कि लाइट है, कम लाइट है या ज़्यादा लाइट है, ठीक है? तो इस पॉइंट को ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं, ओके? तो इसके अस्तित्व को निम्न प्रकार से यहाँ पर प्रदर्शित किया जा सकता है। Its existence can be demonstrated as follow. यहाँ पर एक एक्टिविटी दी हुई है 16.9, ठीक है? तो ये एक्टिविटी आप करेंगे, इसका निष्कर्ष मैं आपको बताती हूँ। तो हम जो इमेज देखते हैं वो वास्तव में कुछ कुछ डिफरेंट और भी इमेजेस का क्रम में, है ना, सीरियल वाइज पर्दे पर वो क्या करता है, प्रक्षेपण करता है, ठीक है। उन्हें आँखों के सामने 24 इमेजेस, ठीक है, प्रति सेकंड मीन्स 16 प्रति सेकंड की दर से अधिक की दर से चेंज होते दिखाया जाता है। तो इस प्रकार हम पिक्चर को देख पाते हैं, ठीक है। रेटिना पर बने इमेज का प्रभाव इस ऑब्जेक्ट को हटा लेने पर तुरंत ही समाप्त नहीं होता है, ये लगभग वन अपॉइंट सिक्सटीन सेकेंड तक बना रहता है। इसीलिए यदि आंख पर प्रति सेकंड, है ना, पर सेकंड 16 या इससे अधिक रेट पर किसी मूविंग ऑब्जेक्ट मूविंग ऑब्जेक्ट के इमेजेस बने तो आंख को, है ना, वो थिंग या ऑब्जेक्ट इमेज सॉरी मूवी, है ना, की भांति चलती फिरती अनुभव होंगी, ठीक है। Now आँखों को बाहरी वस्तुओं के प्रवेश से सुरक्षा देने के लिए, है ना, हमारी आइस को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है, नेचर ने हमें आईलिड्स प्रदान की है, मींस पलकें प्रदान की हैं। पलकें बंद होकर, है ना, आईलिड्स बंद होकर अनावश्यक लाइट को भी आइस में एंटर करने से रोक देती है, ठीक है। तो आइस जो है एक ऐसा वंडरफुल इंस्ट्रूमेंट है कि नॉर्मल आइस दूर सिचुएटेड ऑब्जेक्ट के साथ साथ निकट या पास की ऑब्जेक्ट्स को भी स्पष्ट रूप से देख सकता है। वो मिनिमम डिस्टेंस जिस पर आँख या आइस ऑब्जेक्ट को स्पष्ट देख सकती हैं, एज के साथ चेंज होती रहती हैं और नॉर्मल आइज द्वारा पढ़ने के लिए सबसे ज्यादा सुविधाजनक डिस्टेंस लगभग 25 सेंटीमीटर होता है, ठीक है। कुछ पर्सन्स पास रखे हुए ऑब्जेक्ट को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाते हैं, क्लियरली नहीं देख पाते हैं, ठीक है। लेकिन दूर के ऑब्जेक्ट को क्लियरली, सॉरी, पास के ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख लेते हैं, लेकिन दूर के ऑब्जेक्ट को क्लियरली नहीं देख पाते हैं। इसी के अपोजिट कुछ पर्सन पास रखे हुए ऑब्जेक्ट को क्लियरली नहीं देख पाते और दूर के ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख सकते हैं। तो सुटेबल करेक्टिव लेंसेज, है ना, के यूज के द्वारा आइज के इन डिफेक्ट्स को दूर किया जा सकता है, ठीक है, उनमें संशोधन किया जा सकता है। ओके, कभी-कभी विशेष रूप से आप देखेंगे ओल्ड एज में, है ना, आई साइट फॉगी हो जाती है, फॉगी मीन्स धुंधली हो जाती है। तो ये आई लेंस के फॉगी हो जाने के कारण, है ना, धुंधले हो जाने के कारण होता है। और ऐसा होने पर यह कह जा, कहा जाता है कि आइस में क्या हो गया है, इन हिंदी अगर मैं बताऊँ तो मोतियाबिंद हो गया है बोलते हैं लोग, है ना, जिसे हम इंग्लिश में कैटरेक्ट कहते हैं। ओके, कैटरेक्ट हो गया है। इसके कारण आईसाइट वीक हो जाती है, जो कभी-कभी बहुत सीरियस रूप ले लेता है। तो इस डिफेक्ट का ट्रीटमेंट पॉसिबल है। ओके, ओपाक्यू लेंस को हटाकर मींस अपारदर्शी लेंस को हटाकर न्यू आर्टिफिशियल लेंस लगा दिया जाता है। अपारदर्शी मतलब जिसके हम आगे मतलब दूसरे साइड नहीं देख सकते, ठीक है? तो उसे हम ओपाक्यू भी कहते हैं, ओके? तो उसको हटा करके आर्टिफिशियल लेंस लगा दिया जाता है। तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी ने इस प्रोसीजर को और इजी और सेफर बना दिया है, okay? Now care of the eyes, नेत्रों की देखभाल कैसे करें? तो ये आवश्यक है कि आप अपने आईज की केयर करें, ठीक है? यदि कोई प्रॉब्लम होती है तो आपको किसी आई स्पेशलिस्ट से के पास जाना चाहिए और आईज की रेगुलर चेकअप कराते रहना चाहिए, ठीक है? तो यहाँ दिया हुआ है कि अगर एडवाइस किया गया है, ठीक है, तो सुटेबल स्पेक्टिकल्स मीन्स चश्मे, है ना, उचित चश्मे का उपयोग कीजिए। और आईज के लिए बहुत कम या बहुत ज्यादा लाइट क्या है, हानिकारक है, ठीक है, bad for eyes. Too little और too much light is bad for eyes. Insufficient light, अपर्याप्त प्रकाश से आई स्ट्रेन और हेडेक्स, है ना, नेत्र आंखों में खिंचाव और सर दर्द हो सकता है, ठीक है, आई स्ट्रेन एंड हेडेक हो सकता है। सन या किसी पावरफुल लैंप का ज्यादा तीव्र प्रकाश, ठीक है, हाई लाइट या लेजर टॉर्च का की जो लाइट है वो रेटिना को हार्म कर सकती है, ठीक है। So rest we will read tomorrow.